Hello students, welcome to the Tuition Corner. और आज हम अपना Class 12th का पहला चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं Business Studies का, and that is nature and significance of management. Students, अगर आपको याद होगा इससे पहले जो मैंने वीडियो डाली थी that was regarding, uh, career, मैंने उसमें आपको बताया था, I told you that अलग-अलग सब्जेक्ट से अलग-अलग करियर्स निकलते हैं। So business study is also a very very important subject जिसके बेसिस पे आप फ्यूचर में BBA, MBA वो आप कर सकते हैं। और ये एक सब्जेक्ट ऐसा है जो आधार है जो BBA में चल के आप प्रिंसिपल्स ऑफ Management पढ़ेंगे, ऑर्गेनाइजेशन बिहेवियर पढ़ेंगे, ह्यूमन रिसोर्स Management पढ़ेंगे। So it is very important आप हर वीडियो को आप ध्यान से देखिएगा, because Business Studies काफ़ी स्कोरिंग सब्जेक्ट हो सकता है अगर आपके कंसेप्ट्स क्लियर हैं, और वो कंसेप्ट्स क्लियर हम आपके कराएँगे और later on we will also go for revision. So let's start with the chapter. Now what is management? बहुत कॉमन, बहुत नॉर्मल वर्ड है that what is management. So what is management? To manage anything. कोई भी चीज़ जब हम मैनेज करते हैं, चाहे हम अपने घर में कोई छोटा सा फंक्शन मैनेज करें, हम घर में कोई शादी होती है, हम बाहर कोई चीज़ मैनेज करते हैं, वो कैसे हम करते हैं उसको हम Management बोलते हैं। इसी तरह से हम जब किसी के बिजनेस को, जब मैं कह रहा हूँ किसी के बिजनेस को, when we work in the organization, तो वहाँ पे भी Management के कंसेप्ट्स होते हैं। बिजनेस को कैसे मैनेज किया जाता है उसको हम Business Management बोलते हैं, जो कि आप 12th में Business Studies में इसको स्टार्टिंग में पढ़ रहे हैं। पहला चैप्टर है nature and significance of management. Now it is very important to understand the root, generally वो क्या है बेसिक जिसके आधार पे ये सब्जेक्ट है। अगर हम Management की बात करते हैं तो 4 M is very important, men, money, machine and material. अगर आपको ये 4 M मैनेज करने आ गए तो आप समझिए आप आज से ही परफेक्ट मैनेजर है। But students, it is not easy to manage these 4 M's. सबसे पहला एम लीजिए आप, men. To manage men. Men मतलब एक ऑर्गेनाइजेशन में बहुत सारे लोग होते हैं, 5000, 2000, 10,000 लोग काम करते हैं, उनको मैनेज करना इतना आसान नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? अलग-अलग पर्सनालिटी है, अलग-अलग टेस्ट एंड प्रेफरेंस है, अलग-अलग उनके एटीट्यूड्स हैं, अलग-अलग लाइक्स एंड डिसलाइक्स हैं, और मोस्ट इंपॉर्टेंट अलग-अलग बिहेवियर है। उनके अलग-अलग बिहेवियर का इम्पैक्ट पड़ता है ऑर्गेनाइजेशन पे। ये सब मैनेज किए जाते हैं। जो सीनियर लोग हैं, डिपार्टमेंट हेड्स होते हैं, वाइस प्रेसिडेंट्स होते हैं, प्रेसिडेंट्स होते हैं। आपने देखा होगा किसी को प्यार से समझाना है, कोई काम नहीं कर रहा है तो उसको कैसे पनिश करना है, कैसे उनको मैनेज करना है, that is First M that is men. Second है मनी। अगर हम मनी की बात करें, मान लीजिए आप चार भाई हैं फॉर एग्जाम्पल, और आपके फादर आपको एक एक करोड़ रुपया देते हैं। कितना अच्छा लग रहा है एक एक करोड़ रुपया लेके ना, एक एक करोड़ रुपया देते हैं और फिर ये कहते हैं कि एक साल बाद मिलना। अब एक साल के बाद हो सकता है जो सबसे बड़ा भाई हो उसने एक करोड़ के दो करोड़ बना लिए, ठीक है, उसने कहीं इन्वेस्टमेंट किया होगा, कहीं उसने एफडी में किया होगा, कहीं उसने प्रॉपर्टी में किया होगा। दूसरे भाई ने एक करोड़ के दस करोड़ बना लिए, कोई बहुत ही उसने रिस्की इन्वेस्टमेंट किए होंगे, उससे ज़्यादा रिटर्न हो गए। थर्ड नंबर का भाई ऐसा होगा जिसके एक करोड़ में सिर्फ मुश्किल से दस लाख ही बने होंगे। उसने कहा जी मैं बहुत ही सेफ इन्वेस्टमेंट लेके चला और मैंने तो बैंक एफडी के अलावा कुछ किया ही नहीं, जो भी रेट चल रहा होगा। और हो सकता है चौथा ऐसा हो, वो आके अपने फादर को कहे जी खाने के लिए आप ही दे दो, कि एक करोड़ कहाँ गए, सब गए गायब। What I want to say is पैसे को मैनेज करना, मनी को मैनेज करना इतना आसान नहीं है। So what we understood up till now is men, then money, and third is materials, how we use the resources in the organization, हम उनका इस्तेमाल कैसे करते हैं वो हम डिटेल में भी हम चैप्टर में पढ़ेंगे। और ये जो थ्री एम्स हुए हैं, इन थ्री एम्स के बाद जो मेन आता है man, money, machine and material. Machine का उपयोग कैसे करना है, कैसे आप उसको इस्तेमाल करेंगे, इन फोर एम्स के बेसिस पे ही हमारा Management टिका हुआ है। डेफिनेशन की अगर हम बात करें, सबसे इजी और सबसे सिंपल डेफिनेशन, आपको बुक से बहुत सारी डेफिनेशन मिलेंगी। मैं कभी ये रेकमेंड नहीं करता कि आप ये पर्टिकुलर डेफिनेशन करिए, वो पर्टिकुलर डेफिनेशन करिए। There are lot many definitions of <coughs> Follett, Mary Follett है और आपके चार्ल्स डार्विन की है, बहुत सारी डेफिनेशन आप कोई भी याद कर लीजिए, but, but the best definition of management is to the art of getting things done through others. औरों से काम कैसे लेना है वो Management होता है, वही अच्छा मैनेजर होता है। और उसके लिए ज़रूरी और इम्पॉर्टेंट क्या है, औरों से काम कैसे लेना है, इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली। इफेक्टिवली का क्या मतलब है, ऑन टाइम काम हो जाना चाहिए। आप अपने दिमाग में रखिए, कई बार ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन आता है दैट इफेक्टिवली मीन्स टाइम पे काम कंप्लीट होना। ऑर्गेनाइजेशन में डेडलाइंस होते हैं। और एफिशिएंटली का क्या मतलब है, कम से कम रिसोर्सेज में, यानी क्या आ गया, कॉस्ट इन्वॉल्वमेंट आपकी बहुत कम होनी चाहिए या उतनी होनी चाहिए जितना कि आपको बजट सैंक्शन है। आप ये नहीं कह सकते ठीक है सर मुझे काम मिला है, अगर मैं इफेक्टिवली की बात करूं मैं कर दूंगा, आप चिंता मत करो सर मैं कर दूंगा। आप ऑर्गेनाइजेशन में you can not say this. वो कहेगा नहीं भाई ये कल तक काम करके देना है। आप ये नहीं कह सकते हो ठीक है सर मुझे पचास आदमी दे दीजिए इस काम के लिए। वो कहेगा कैसी बात कर रहे हो, आपको किस लिए रखा है ऑर्गेनाइजेशन में, सिर्फ दो आदमी मिलेंगे, दो आदमियों के साथ आपको काम करना पड़ेगा। So effectively and efficiently then you will be known as a good manager. <coughs> आगे चलते हैं, Characteristics Of Management.
First is goal oriented. कोई भी ऑर्गेनाइजेशन होती है वो गोल ओरिएंटेड ऑर्गेनाइजेशन होती है। गोल सेट पहले ही आपको बता दिए जाते हैं कैसे काम होगा, क्या गोल्स हैं। जब मैं थोड़ा सा मैं, अ, बैकग्राउंड में जाना चाहूँगा गोल्स की, विजन, मिशन, ऑब्जेक्टिव, गोल्स, ये बड़े क्लियर कट होने चाहिए। हर ऑर्गेनाइजेशन का कोई ना कोई विजन होता है और हर ऑर्गेनाइजेशन का जब विजन होता है तो उसका मिशन होता है, and then comes objective and goals. कई बार स्टूडेंट्स पूछते हैं सर विजन बड़ा होता है, मिशन बड़ा होता है। Obviously it is the vision. Vision के बेस पे ही आपका मिशन बनता है, and then we set objectives and goals. So every organization is goal oriented. उनका अपना गोल है कि हमारा क्या टारगेट होगा, आपसे हमें क्या उम्मीद है। जब आपका रिक्रूटमेंट होगा ऑर्गेनाइजेशन में, आपको बताया जाएगा <clears throat> हमें आपसे क्या-क्या उम्मीदें हैं and what all things are expected out of you, ताकि हर साल में जब परफॉर्मेंस अप्रेजल होता है, जब आपकी सैलरी इंक्रीज होती है, तो ये बहुत हेल्पफुल होता है। So every organization is goal oriented. Second is management is pervasive. ये जो मैनेजमेंट का फंक्शन है खाली एक नहीं है कि एक किसी कंपनी में होगा या बड़ी फैक्ट्री में होगा, छोटी फैक्ट्री में नहीं होगा। It is everywhere. छोटी ऑर्गेनाइजेशन, बड़ी ऑर्गेनाइजेशन, स्मॉल ऑर्गेनाइजेशन, हॉस्पिटल्स, जो भी होगा, हर जगह मैनेजमेंट है। घर में मैनेजमेंट है, स्कूल में मैनेजमेंट है, यूनिवर्सिटीज़ में मैनेजमेंट है, मल्टीनेशनल ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट है, गवर्नमेंट ऑफिस में मैनेजमेंट है। It is all pervasive. The third is multi dimensional. Multi dimensional का क्या मतलब है? जो मैनेजमेंट का फंक्शन है वो अलग-अलग डायमेंशंस पे काम करता है। That is managing people, managing work, managing production. Production में जैसे हम काम करते हैं सबसे पहले तो प्रोडक्शन में ये देखा जाता है जहाँ मैन्युफैक्चरिंग होती है वेस्टेज ना हो। और आगे चल के जब आप B B A, M B A पढ़ करोगे तो आपको पता चलेगा कि जापानीज कंसेप्ट्स हैं कुछ, वो जापानीज कंसेप्ट्स बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं, like T Q M, total quality management. Total quality management में देखा जाता है कोई हमारी वेस्टेज ना हो। आपका जो आप इनपुट डाल रहे हैं रॉ मटेरियल, वो बहुत अच्छी क्वालिटी का होना चाहिए। बहुत अच्छी क्वालिटी का होगा तो ही आगे हमारा आउटपुट अच्छा होगा। वहाँ पे मैनेजमेंट देखा जाता है। फिर एक कंसेप्ट होता है हमारा J I T, just in time. ये जस्ट इन टाइम क्या है कि जैसे हम अपना कोई, अ, जब हम प्रोड्यूस करते हैं हमारा रॉ मटेरियल, तो पहले क्या होता था, रॉ मटेरियल हमने ला के रख लिया, रॉ मटेरियल वेस्ट हो जाता था। बारिश आ गई, कुछ और हुआ, वो वेस्टेज हो गया, उसमें कुछ लग गया, गंदगी हो गई है। अब ऐसा नहीं है, जस्ट इन टाइम जितना चाहिए उतना आप यूज़ करिए, बाकी आपका सेफ रहेगा। बाकी मल्टी डायमेंशनल में और क्या हो गया, मैनेजमेंट ऑफ पीपल, जो आपके एम्प्लॉयज़ काम कर रहे हैं उनका ध्यान रखना, उनके वेलफेयर का ध्यान रखना, उनको मोटिवेट करना है, उनकी जो ग्रीवियंसेस हैं उनको रिजॉल्व करना है, क्योंकि डिफरेंस यहीं पे आता है। आपकी वर्कफोर्स बहुत अच्छी होनी चाहिए। जिस ऑर्गेनाइजेशन की वर्कफोर्स बहुत अच्छी होगी वहाँ पे काम भी बहुत अच्छा होगा। और it's very important that motivation कहाँ से आता है? मोराल से। Morale, I hope students you have heard this name morale. आपको पता है मोराल क्या होता है? मोराल का मतलब होता है मनोबल। और ये मनोबल क्या होता है? मन का बल। और मन के बल का क्या मतलब है? <clears throat> मन के बल का मतलब यह है, आपको मन से लग रहा है यस जो टास्क मुझे दिया है मेरे बॉस ने, मेरे मैनेजर ने, मैं इसे कर सकता हूं पूरा, तो आप ज़रूर कर सकते होंगे। लेकिन अगर आपको मन से ही लग गया नहीं नहीं सर ये मेरे से नहीं पूरा होगा बिल्कुल, मुझे तो दस आदमियों की हेल्प चाहिए, तो समझ लीजिए आप हार गए। मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो Management ऑपरेशंस पे भी लगता है, Management पीपल पे भी लगता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं मल्टी डायमेंशनल। I hope ये आपको समझ में आ रहा होगा। Next is continuous process. Point is continuous process. Management is a continuous process. ये एक बार का प्रोसेस नहीं है और मैनेजर्स लगातार नई नई planning करते रहते हैं, नई चीज़ें क्या करना है ऑर्गेनाइजेशन के लिए, कैसे करना है, कट थ्रोट कॉम्पिटिशन है। That is why we call it as a continuous process. और इसको डीप में हम आगे स्टडी करेंगे जब अलग अलग टॉपिक्स और चैप्टर इससे रिलेटेड आएंगे। Next is group activity. Group activity का मतलब होता है that I has replaced we. <coughs> पहले क्या होता था, मैं, मैंने किया, अब वो नहीं है, हमने किया। आपको ग्रुप में टास्क दिया जाता है, उसके बहुत फायदे हैं। That brainstorming होती है, आइडिया जनरेशन बहुत होता है, आप ग्रुप में काम करते हो, एंड जो कंसेप्ट है एक और एक ग्यारह, इसलिए ग्रुप एक्टिविटी हम बोलते हैं Management को। डायनेमिक प्रोसेस, डायनेमिक प्रोसेस मतलब हर हालात में जो चेंजेस होते हैं उसके हिसाब से हमें भी अपनी पॉलिसीज़ में, अपनी स्ट्रैटेजीज में चेंजेस करने पड़ते हैं। स्पेशली टॉप Management इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, मैनेजर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं डायनेमिक चेंजेस। डायनेमिक चेंजेस किससे आते हैं? कुछ बदलाव हो गया गवर्नमेंट पॉलिसीज़ में, कई बार गवर्नमेंट चेंज हो जाती है, अभी कोई गवर्नमेंट है फिर दूसरी गवर्नमेंट आ गई, उन्होंने टैक्सेस बढ़ा दिया आपके प्रोडक्ट पे, अब आप क्या करोगे? Dynamic process. This ongoing ये जो कोविड नाइन्टीन चल रहा है, this is a dynamic process. What the organizations will do now, चार पांच महीने से कुछ भी प्रोडक्शन नहीं है, कोई माल नहीं बिक रहा है, कुछ नहीं हो रहा है, एम्प्लॉयज़ को बाहर निकाला जा रहा है, सैलरी फिफ्टी परसेंट दी जा रही है, किसको रखना है किसको नहीं, it is a dynamic process. And last is intangible. What do you mean by intangible? जिसको हम टच नहीं कर सकते। टैंजिबल तो होता है ना जिसको फील कर सकते हैं, इंटैंजिबल जिसको टच नहीं कर सकते। सो Management जो है वो इंटैंजिबल है, आप उसको देख नहीं सकते, आप उसको टच नहीं कर सकते, लेकिन ऑर्डरलीनेस, प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन में काम हो रहा है, आप महसूस कर सकते हो कि ये ऑर्गेनाइजेशन कितनी अच्छी है। आप देखना कुछ लोग बात करते हैं, क्या वो ये कहते हैं आज मैं उस ऑर्गेनाइजेशन में गया था, it's a very good organization, सब लोग काम कर रहे थे, कोई बाहर नहीं था, पंक्चुअलिटी थी, टाइम से बाहर निकलते हैं, सब कुछ होता है, दैट इज़ इंटेंजिबल। इसका आप स्कूल्स में देखिएगा, आपका पीरियड चल रहे हैं, सब स्टूडेंट्स अंदर हैं। किसी किसी स्कूल में क्या होता है, आधे स्टूडेंट बाहर हैं, आधे कोई क्लास में बैठे हैं, कोई कैंटीन में। तो लोग क्या बात करते हैं, यार यहाँ का कल्चर कैसा है, यहाँ का माहौल कैसा है, वो क्या दिखाता है, वहाँ का Management कैसा है। तो जितना अच्छा Management होगा, जितना ऑर्डरलीनेस अच्छी होगी, सब कुछ होगा, अगर अच्छा इफेक्टिव Management होगा तो वो आपको वहाँ पे नज़र आएगा। Thank you so much.